Season five episode nine start होता है और हमें माइक और सॉल दोनों अभी भी डेजर्ट में ही दिखाए गए हैं। वो चलते चलते जा ही रहे होते हैं, तब सॉल को रिसेप्शन आ जाता है। फिर वो Kim को कॉल कर देता है। Kim भी बहुत ही डरी हुई होती है और उसकी जान में जान आती है। फिर वो एक गैस स्टेशन पर आते हैं और माइक ने अपनी गाइस को बुलाया होता है। Gus के आदमी उन्हें लेने के लिए आते हैं और वो कार में बैठे हुए होते हैं। वो Gus से पूछते हैं कि वहाँ जो लोग तुम पर अटैक किए थे उनका क्या हुआ। Gus बोलता है कि उनके भी आदमी थे, वो वहाँ जाकर उन्होंने साफ कर दिया होगा। जो सॉल को रोड पर मारने वाला था उस आदमी को माइक ने मार दिया था, पर वो डेजर्ट में बहुत ही डीप है, इसका मतलब वो उसे फाइंड नहीं कर पाएंगे। कोई भी उसे फाइंड नहीं कर पाएगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। माइक फिर सॉल को स्टोरी बताता है जो उसे सबको पता नहीं है। सॉल वो सब पैसे लेकर डायरेक्टली कोर्ट रूम आ जाता है, सब पैसे जमा कर देता है। उसमें हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स ज़्यादा होते हैं, वो सॉल के लिए होते हैं। इतने सारे पैसे देखकर कैशियर भी चकरा जाती है। कोर्ट में ये सब लॉयर्स वगैरह ये सारे पैसे देखने के लिए आते हैं। लालो जेल से निकलता है। वे सॉल से पूछता है कि क्या हुआ था। सॉल से बोलता है कि सिक्स माइल्स थे और तभी मेरी गाड़ी बंद पड़ चुकी थी, मुझे रिस्क नहीं लेना था, इसलिए मैं चलते चलते डेजर्ट में से आया। मुझे रात हो चुकी थी, वही सो गया। नेक्स्ट दिन आया और यहाँ पैसे जमा कर दिए। सॉल उसे बोलता है कि तुम्हारी जो फेक आइडेंटिटी है वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलने वाली। लालो बोलता है कि अभी के अभी मैं यहाँ से निकल जाने वाला हूँ और मैक्सिमम में चले जाने वाला हूँ। सॉल फिर घर आता है और Kim उसे बात पे लेके जाती है। पैसों की बैग से उसे अपनी पीठ पर इंजरी हो चुकी होती है। Kim बहुत ही डरी होती है और उसे बोलती है कि तुम्हें हॉस्पिटल में जाना चाहिए, पर वो नहीं मानता। Kim लालो से मिलने गई थी, ये अब सॉल को पता है, तो सॉल उसे कन्फ्रंट करता है। सॉल बोलता है कि तुम्हें ऐसे काम नहीं करने चाहिए, तुम्हें लालो जैसे लोगों से बहुत ही दूर रहना है। Kim भी उसे अश्योर करती है कि मैं उसे कभी भी नहीं मिलूंगी। Kim उससे पूछती है कि क्या ये वर्थ it था, तो फिर उसे वो बैग देखने के लिए बोलता है। Kim देखती है कि बैग में हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स होते हैं, पर उसे उसका गिफ्ट भी मिलता है। उस बॉटल पर गन शॉट होता है। सॉल ने उसे एक्चुअल स्टोरी नहीं बताई होती तो फिर भी वो उसे इग्नोर कर देती है। माइक फिर Gus को रिपोर्ट करने आता है। माइक बोलता है कि जो आदमी उस पैसों के पीछे थे उनके हाथ पर टैटू थे। वो टैटू फिर माइक Gus को बना कर देता है। Gus बोलता है कि इन आदमियों को हायर किया गया था। इन आदमियों को बोल्साई ने ही हायर किया था। बोल्सा और लालो दोनों कंपटीशन है और लालो को उसे जेल में ही रखना होता है, पर यह हो नहीं पाता। फिर बोल्सा को कॉल करता है और बोलता है कि लालो अब वहाँ से निकल चुका है। वो बोलता है कि अब हमारा जो ऑपरेशन है वो जैसे चल रहा था वैसा ही चलेगा। नाचो माइक को कॉल करता है और बोलता है कि मैं अब लालो को छोड़ने जा रहा हूँ, वो बॉर्डर के पार चला जाने वाला है। नेक्स्ट दिन जब सॉल उठता है तो Kim ने सॉल के लिए स्पेशली छुट्टी ली होती है, उसका ख्याल रखने वाली होती है।
Kim फिर उसके लिए जूस बना रही होती है, पर जूसर का जो आवाज़ हो रहा है वो बहुत ही उसे डिस्टर्ब कर रहा होता है। सॉल ने लोगों को मरते हुए देखा था और गन्स के जो आवाज़ होते हैं उससे वो बहुत ही डिस्टर्ब हो चुका था, तो अब इस मिक्सर की आवाज़ से वो डिस्टर्ब हो जाता है। किम उसे फिर सहलाती है। वो दोनों बैठे हुए होते हैं, तभी सॉल को कॉल आ जाता है। उसके क्लाइंट का वो कॉल होता है, पर सॉल बोलता है कि मुझे यहाँ जाना ही पड़ेगा, वरना मेरा क्लाइंट बहुत ही ट्रबल में हो सकता है। मुझे पता है कि तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा हुआ है, तुम मुझे बता नहीं रहे, फिर भी मुझे मालूम है। सॉल बोलता है कि मुझे डेजर्ट में मेरी खुद की पेशाब पीनी पड़ी है, फिर भी उसे सच नहीं बोलता। सॉल काम पर चला गया है तो किम भी काम पर आ जाती है। वह अपने असिस्टेंट से सब मीटिंग के बारे में पूछती है। वो ऑफिस नहीं गई हुई होती, फिर भी सब ऑफिस के काम सही से चल रहे होते हैं। फिर वो अपने ऑफिस में बैठती है, जो भी उसने अचीवमेंट की होती है वो सब ट्रॉफीज वो देखती है। उसे बहुत दिनों से अनफुलफिल्ड लग रहा होता है तो फिर अपने बॉस के पास हो जाती है, उसे अपना रेजिग्नेशन वो दे देती है। लालो फिर सालामांका से मिलने जाता है। लालो बोलता है कि अब मैं फिर से मैक्सिको जाने वाला हूँ। सालामांका ये सुनकर बहुत ही भड़के हुए होते हैं। उन्हें समझाता है कि टूको भी फिर से थोड़ी देर में अब वापस आ जाने वाला है, तुम्हें कोई भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है। सालामांका की केयर लेने के लिए और कोई आदमी को वो भेजने वाला होता है। लालो नाचो के साथ उस हॉस्पिटल में आया हुआ होता है। अब नाचो उसे डेजर्ट में लेकर जाता है। सॉल जिस क्लाइंट के लिए वहाँ आया हुआ होता है वो केस वो बहुत ही बुरी तरीके से हार जाता है। वो जीतने वाला होता है फिर भी वो हार ही जाता है। कोर्ट के बाहर माइक को उसने बुलाया होता है। वो माइक को बोलता है कि जो मुझे फील हो रहा है वो कब तक चलेगा। लोगों को मरते हुए उसने देखा है और वो बहुत ही डिस्टर्ब होता है और उसे ये फीलिंग अच्छी नहीं लग रही होती। माइक उसे बोलता है कि तुम ये भूल जाओगे, एक तुम एक दिन तुम अपना अपना काम करोगे और तुम्हें दिन भर इसकी कोई भी याद नहीं रहेगी, तब तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारी सब फीलिंग अब चली गई है। नाचो ने लालो को डेजर्ट में लाया हुआ होता है। अब लालो बॉर्डर क्रॉस करने वाला होता है और तभी लालो को शक चला जाता है और उसे बोलता है कि डेजर्ट में हम अब चलते हैं। वो डेजर्ट में नाचो को ड्राइव करने के लिए बोलता है। सॉल ने जहाँ कार डंप की होती है उसे दिख जाती है। फिर वो डायरेक्टली सॉल के घर आ जाता है। सॉल सोया हुआ होता है और किम उसे खाने के लिए पूछ रही होती है। वो दोनों जब किचन में आते हैं तो किम उसे बता देती है कि उसने उसका जॉब छोड़ दिया है। सॉल उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हारा जॉब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये जो दूसरे केस तुम ले रही हो उसमें तुम्हें पैसे नहीं मिलने वाले। किम उसे बोलती है मैं पैसों के लिए काम नहीं करना चाहती, मेरे सेटिस्फैक्शन के लिए करना चाहती हूँ। सॉल उसे बहुत ही समझाने की कोशिश कर रहा होता है। उस पर चिढ़ जाती है और बोलती है कि तुमने जब अपना नाम चेंज कर लिया था तो मैंने तुम्हें सपोर्ट किया था, हर तुम्हारे डिसीजन में सपोर्ट तुम्हें करती हूँ। सॉल बोलता है कि तुम्हें सिर्फ एक रियलिटी चेक में दे रहा हूँ। सॉल को फिर माइक का कॉल आ जाता है। माइक उसे बोलता है कि फ़ोन ऑन ही रखो और इसे कहाँ छुपा दो। डोर पर लालो आया हुआ होता है। लालो सॉल से पूछता है कि फिर से मुझे स्टोरी बताओ कि डेजर्ट में क्या हुआ था।
सॉल उसे सब कुछ स्टोरी फिर से बताता है। लालो को इस पर बिलीव नहीं होता क्योंकि सॉल की क्योंकि सॉल की कार पर उसने गन शॉट देखे हुए होते हैं। वो बार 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 उसे ये स्टोरी बताने को बोलता है। किम फिर लालो से पूछती है कि तुम ये क्यों कर रहे हो, ये क्यों पूछ रहे हो? लालो बोलता है कि उसे बुलेट होल्स मिले हैं। फिर किम उस पर चिढ़ जाती है और बोलती है, ये अल्बुकर्की है, तुम किसी सोडा कैन भी रास्ते पर रख दो तो उस पर भी तुम्हें बुलेट होल मिल जाएंगे, ये इतना बड़ा इशू नहीं है। वो उसे बोलती है कि सॉल कभी भी झूठ नहीं बोलता। ये बहुत ही फनी डायलॉग लगता है। उसके बाद फिर वो लालो को बोलती है कि तुम्हारे पास बहुत ही बड़े प्रॉब्लम है, तुमने सॉल को डेजर्ट में भेजा था, तुमने जैसा सब कुछ कहा था वैसा इसने सब कुछ किया है, तुम इस पर शक नहीं कर सकते, इसने अपनी लाइफ धोखे में डाली थी, तुम अगर अपने खुद के आदमी पर ट्रस्ट नहीं कर सकते तुम्हें इससे भी बड़े प्रॉब्लम है। लालो फिर कन्विंस हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। वो नाचो को बोलता है कि अब उसे बॉर्डर क्रॉस करनी है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।